देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।
स्वच्छ भारत मिशन पीएम modi ने शुरू किया था, लेकिन इस मिशन के तहत बनाए गए शौचालय के चौंका देने वाले नगरपालिका के कारनामे आए दिन सामने आते हैं। जी हां, ऐसा ही एक मामला Bharatpur जिले की कामा नगरपालिका में सामने आया। आपको बता दें कि भाजपा सरकार के समय हुए भारी भ्रष्टाचार की परत परत दर परत अब खुलने लग गई है। पालिका क्षेत्र में जो लोग स्वर्ग सिधार गए, उन्होंने भी स्वर्ग से पालिका में आकर और आवेदन कर कागजों में स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालयों का निर्माण करवाकर बैंक से अपना भुगतान उठा लिया। नगरपालिका कामा में वार्ड नंबर 25 के हरचंद की मौत करीब दो साल पहले 23 दिसंबर 2016 को होने के बाद भी उसने 16 मार्च 2018 को नगरपालिका ने उसे 24 शौचालयों की सूची में मृतक के नाम से भुगतान की स्वीकृति जारी कर रखी है और साथ ही मृतक ने बैंक जाकर अपने खाते से नकद भुगतान भी प्राप्त किया। इसी तरह मृतक खेमीराम की पत्नी दुलो के नाम से भी नगरपालिका कार्यालय ने 21 दिसंबर 2017 को छियासी शौचालयों की सूची में भुगतान की स्वीकृति प्रदान कर उसे स्वच्छ भारत मिशन के तहत एक छत के नीचे मृतक पति और जीवित पत्नी को अलग-अलग शौचालय बनवाकर भ्रष्टाचार की एक अलग ही मिसाल पेश की है। ये कोई एक मामला नहीं है, ऐसे ही कई मामले हैं जो कि सामने आए हैं। अब क्षेत्र की जनता के जहन में परत दर परत घोटालों के सामने आने के बाद कई सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर क्या राज्य सरकार मामले में कोई निष्पक्ष जांच करवाएगी या फिर नहीं। आपको बता दें आपको बता दें भाजपा में स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय बांटे गए थे और इसी में अब परत दर परत घोटाले सामने आए हैं। मृतकों के नाम से भी भुगतान उठाया गया, मृतकों के नाम से भी शौचालय बांटे गए और साथ ही एक ही घर के दो मृतक पति और पत्नी के नाम से अलग-अलग शौचालय बांटे गए। मृत लोगों के नाम पर स्वीकृत राशि कर दी गई और साथ ही भुगतान भी उठाया गया। स्वच्छ भारत मिशन की अब धज्जियां उड़ती नजर आ रही है। नगरपालिका का भ्रष्टाचार परत दर परत अब सामने आ रहा है और ये कोई एक मामला नहीं है, कई मामले ऐसे हैं जिसमें मृत लोगों के नाम से शौचालय स्वीकृत किए गए और साथ ही उन्हें भुगतान भी दिया गया। ये मामला कामा नगरपालिका क्षेत्र का है, जहां पर घोटाले एक के बाद एक लगातार सामने आ रहे हैं और स्वच्छ भारत मिशन की धज्जियां उड़ती नजर आई।
कामा नगर पालिका क्षेत्र में कई मामले ऐसे हैं जहां मृत लोगों के नाम से स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय बांटे गए और साथ ही बैंक जाकर मृत लोगों ने राशि भी उठाई। और यही नहीं, एक ही घर के दो मृत पति पत्नी के नाम से शौचालय दिए गए। कामा क्षेत्र में लगातार भ्रष्टाचार के तहत एक के बाद एक मामले सामने आ रहे हैं। स्वच्छ भारत मिशन की ये घोटाले धज्जियां उड़ाते नजर आए। कामा नगरपालिका का भ्रष्टाचार अब लगातार सबके सामने आ रहा है। और इसी खबर पर और अधिक जानकारी के लिए एवन संवाददाता हरिओम हमारे साथ फोन लाइन पे मौजूद है। हरिओम, क्या था ये पूरा मामला?
जी ज्योति जी, मैं बताना चाहता हूं कि आए दिन नगर पालिका के एक से एक घोटाले निकल कर आ रहे हैं और सबसे चौंका देने वाली बात तो यह जो व्यक्ति करीब दो वर्ष पूर्व मर चुके थे उनके नाम से भी इन्होंने ठेकेदार की मिली भगत और नगर पालिका के कर्मचारियों की मिली भगत से भुगतान उठाया गया है।
जी हरिओम, तमाम जानकारी।
और इसी इसी प्रकार के मामले पहले भी कई बार आए थे, लेकिन किसी भी कर्मचारी ने लाभार्थियों के लिए कोई संतुष्टिपूर्वक जवाब नहीं दिया था।
जी।
और इसी संदर्भ में समाज सेवक विजय मिश्रा जो अपने कलेक्टर से जाकर मिले थे और कलेक्टर को से आश्वासन लिया कि वो जल्दी इस प्रकरण में कोई कार्रवाई करेंगे और लाभार्थियों को उनकी भुगतान की राशि जल्द मिलेगी।
जी। जी हरिओम, तमाम जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एक बार फिर आपको बता दूं, कामा नगर पालिका का भ्रष्टाचार अब परत दर परत सामने आने लगा है। मृत लोगों के नाम पर राशि स्वीकृत की गई और साथ ही एक ही घर के मृत पति पत्नी के नाम से अलग-अलग शौचालय बांटे गए। स्वच्छ भारत मिशन के नाम पर धज्जियां उड़ाई गई।